हेलो दोस्तों, आज मैं बनाऊंगी Mango Rice, जो कर्नाटका का स्पेशल डिश है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं चावल को बॉयल करके ले ली हूँ। मैं बासमती राइस ली हूँ, आप कोई भी चावल बॉयल करके ले सकते हैं। और यहाँ जाएगा जीरा, राई और ये एक कच्चा आम का मतलब आधा टुकड़ा मैं कद्दूकस करके ली हूँ। चना दाल ले लेंगे एक टेबल स्पून और ये मूंगफली का दाना और यहाँ पे करी पत्ता और फ्रेंड ये कच्चा नारियल मैं यहाँ पे कद्दूकस करके ली हूँ। हरा धनिया और दो से तीन मीडियम साइज़ का प्याज और हरी मिर्च। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इधर मैं कढ़ाई रख दी थी गर्म होने के लिए। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून ऑयल और यहाँ पे जाएगा राई और जीरा। तो इसे थोड़ा तड़कने देंगे, फिर यहाँ डालेंगे चना दाल और यहीं पे जाएगा मूंगफली। तो मूंगफली को थोड़ा हम भून लेंगे दो मिनट। भूनने के बाद यहाँ पे जाएगा हरी मिर्च और करी पत्ता। तो इसे भी डाल के चार से पाँच सेकेंड इसे भी हम थोड़ा भून लेंगे। इसे भूनने के बाद अब हम यहाँ डालेंगे प्याज। तो प्याज को डाल देंगे और प्याज को हम तब तक भुनेंगे, थोड़ा मतलब सॉफ्ट हो जाए प्याज, तब तक इसे भूनेंगे। तो दो मिनट तक इसे भूनेंगे प्याज को। ये देखिए सॉफ्ट हो गया है हमारा प्याज। अब यहाँ पे जाएगा ये मैंगो जिसे मैं कद्दूकस करके रखी थी और इसे भी हम एक मिनट तक भुनेंगे। इसको भुनने के बाद अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। इससे हमारे राइस का कलर बहुत अच्छा आएगा और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब इसे भी हम मिला लेंगे अच्छे से। तो ये देखिए, इसे भी हम एक से दो मिनट भूनेंगे। भूनने के बाद जो कच्चा नारियल मैंने कद्दूकस करके रखा है, इसे ऐड करेंगे और इसी के साथ धनिया पत्ता भी ऐड कर देंगे। अब इसे भी हम भूनेंगे थोड़ी देर, बस थोड़ा ही देर, तीस सेकेंड भून करके। और अब हम यहाँ पे जो चावल बॉयल करके रखे हैं उसे यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो ये देखिए चावल, इसे हम यहाँ ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद दो मिनट और हम इन्हें भून लेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, ये हमारा Mangorice बन करके रेडी है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना। और बस ये देखो, अब रेडी हो चुका है। अब आइए हम इसे सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे निकाल ले रही हूँ। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो धन्यवाद फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।